Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज के इस बेहतरीन टॉपिक में आपको सिखाएँगे कि Phyllotaxy क्या होता है और कितने तरीके के Phyllotaxy देखने को मिलते हैं। देखिए, Phyllotaxy का मतलब होता है arrangement of leaves on branches, है ना। स्टेम एंड ब्रांचेस पे जो लीफ अरेंज होती है, अब वो लीफ स्पाइरली अरेंज्ड होती है, अपोजिट होती है या वर्ल्ड होती है, इसको हम लोग देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो Phyllotaxy है, Phyllotaxy तीन तरीके का होता है, आपके सामने लिखा हुआ है। अल्टरनेट या स्पाइरल कह लेते हैं इसी को, और इसके अलावा अपोजिट और वर्ल्ड, Whorld Phyllotaxy कहते हैं। Alternate phyllotaxy का मतलब होता है leaves arrange alternatively on the branches, branch के ऊपर लीफ अल्टरनेटिवली अरेंज होती है। अल्टरनेटिवली का मतलब एक लीफ इधर है, दूसरी यहाँ है, तीसरी यहाँ, चौथी, इस तरीके से लीफ अल्टरनेटिवली अरेंज होते हैं। जैसे mustard, China rose, mango, lily, इन सब में आपको इस तरीके का अरेंजमेंट देखने को मिलता है, Alternate Phyllotaxy. अपोजिट में leaves are opposite to each other, leaves जो है एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट होते हैं, जैसे ऐसे है और ऐसे है, बिल्कुल अपोजिट। अभी हम इसके बारे में भी अभी डिस्कशन करेंगे। अपोजिट दो तरीके का होता है, यहाँ पे देख लेते हैं। Opposite Phyllotaxy कितने तरीके का होता है, दो तरीके का होता है। देखिए, एक है Opposite Superimposed और दूसरा है Opposite Decussate. Opposite Superimposed का मतलब सारी लीफ जो है हर नोड पे leaf directed opposite to each other. Her node पे आप देख रहे हैं लीफ इस नोड पे, इस नोड पे, इस नोड पे, क्योंकि लीफ कहाँ से अराइज होती है, नोड से, तो ये बिल्कुल अपोजिट है। जैसे गुआवा में क्विस्क्वेलिस के अंदर ये देखने को मिलता है, सेडियम और क्विस्क्वेलिस के अंदर देखने मिलता है, रंगून की क्रीपर या रेलवे क्रीपर के नाम से जानते हैं। Opposite Decussate में क्या होता है कि position of leaf of one node is just perpendicular या right angle to the leaves of another node. जैसे एक ये नोड है, इस पे लीफ बिल्कुल अपोजिट है, ठीक है। अब इसके अगले नोड पे लीफ इसके परपेंडिकुलर होगा इधर। जैसे सपोज करो हम हैं, ये एक नोड है, सपोज करो ये नोड है, ये नोड है, और यहाँ से एक लीफ इस तरफ और एक इस तरफ निकली। अगले नोड पे एक लीफ उस तरफ और एक मेरी तरफ, मतलब एक आपकी तरफ एक मेरी, परपेंडिकुलर। फिर अगले नोड पे इसका फिर परपेंडिकुलर, फिर अगले नोड पे फिर एक आप तरफ एक मेरी तरफ। तो इस तरीके से डेकसेट कहते हैं इसको, Opposite Decussate. ये हमें कहाँ देखने मिलता है? ये भी हमें गुआवा में, गुआवा में तो खुद दोनों Opposite Phyllotaxy देखने मिलता है, Opposite Superimposed भी और Opposite Decussate भी। कैलाट्रोपिस में भी ऑसिमम, इसको पीसीओ से याद रख लेना, सेडियम कैलाट्रोपिस ऑसिमम, ये हमें देखने को मिलता है Opposite Phyllotaxy, मतलब Opposite Decussate.
तो अपोजिट के बाद हम लोग देख लेते हैं Whorld Phyllotaxy. वर्ल्ड में many leaves arise from the one node, मतलब एक ही नोड से बहुत सारी पत्तियां निकली, एक ही नोड से बहुत सारी पत्तियां निकली हुई हैं, इसको हम वर्ल कहते हैं। वर्ल जैसे Nerium, Alstonia, डेविल प्लांट कहते हैं, और Hydrilla. Nerium, Alstonia और Hydrilla में हमें Whorld Phyllotaxy देखने को मिलता है। तो ये Phyllotaxy बहुत इंपॉर्टेंट है। Alternate, अपोजिट, वर्ल्ड। अल्टरनेट मतलब लीव्स अल्टरनेटिवली अरेंज होते हैं, अपोजिट लीव्स अपोजिट होते हैं। वर्ल्ड का मतलब एक नोड से कई सारे लीफ है, ठीक है। अपोजिट भी Opposite Superimposed है और Opposite Decussate है। तो I hope कि आपको वीडियो बहुत बेहतर तरीके से समझ में आएगा। छोटे-छोटे टॉपिक्स जो हैं, बीच में कभी थोड़ी सी, अ, डिस्टर्बेंस होती है तो एक दो दिन वीडियो नहीं बनाता, उसके लिए, अ, क्षमा कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अब, अ, अगले किसी बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक आप लोग इसको जरूर नोट करिएगा। और आपको हमारे किसी भी कोर्स से जुड़ना है बायोलॉजी का, चाहे आप जूलॉजी, बॉटनी किसी भी फील्ड से हो, असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम देना है, TGT, PGT, LT, GIC, किसी भी स्टेट का, इंडिया के किसी भी स्टेट से हो आप, बायोलॉजी सेम होती है, कुछ थोड़ा बहुत अलग होता है तो वो भी हम लोग कवर कर लेते हैं। या फिर मॉक टेस्ट चाहिए आपको तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं और कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। बहुत ही जेन्युइन प्राइस है, बहुत ही लोएस्ट अमाउंट है, आप बात करके पता कर सकते हैं। ओके, बाय बाय सभी को, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।